इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी दवाई को इस्त्वाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। यह हमारी आंत में भोजन के सरल ग्लूकोज, यानि की शरकरा में टूटने को धीमा करने में मदद करता है, जिससे भोजन के बाद रक्ट शरकरा के स्तर में वृध्धी कम हो जाती है. यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरेक्ट ग्लूकोज को बाहर निकालने में भी मदद करता है. रक्ट शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है. यदि आप स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं, तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की क्षती, आखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं. अगर आपको टाइब दो मधुमे है और पहले से ही हिर्दे रोग है तो वोगलि मैक जीएम एक टैबलेट एसार हिर्दे रोग से मरने के जोखिम को कम करेगा. उचिताहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी. आपको इसका उप्योग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया है क्योंकि यह आपके भविश्य के स्वास्थी की रक्षा कर रहा है. इस दवा को अपने चिकितसक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें. इसे पूरा निगल लें. इसे चबाएं, कुचले या तोड़े नहीं. वोगलिमैक GM1 टैबलेट एसर को खाली पेट लेना है. वोगलिमैक GM1 टैबलेट एसर तीन एंटिडाबिटिक काम करते हैं. गलिमिपाइराइड एक सलफिनीलूरिया है जो रक्त शरकरा को कम करने के लिए अग्णियाशे द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ा कर काम करता है. मेटफॉमिन एक बिगवानाइड है जो लीव में ग्लूकोस के उतपादन को कम करता है. आतों से ग शरकरा के स्तर को बहुत उच्छ स्तर तक बढ़ने से रोकता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक् केशन बेल को टन उन अल नोटिफिकेशन पर सेट करें. धन्यवाद.